बहुत दिनों से ना bhel Puri खाने का मन कर रहा था तो मैंने आज बना ही लिया और जी भर के खाया, मज़ा आ गई। तो मैंने क्या किया, एक बड़े बर्तन में सबसे पहले उबले कटे हुए आलू, प्याज, टमाटर, हरी मिर्च और हरा धनिया, ये सब डाल के थोड़ा काला नमक और चाट मसाला डाला। इन सबको पहले अच्छे से मिक्स कर लिया और फिर बारीक सेव भी डाल दिया। अब आप सोचेंगे bhel है और उसमें मुरमुरे नहीं, तो वो मैं सबसे लास्ट में मिलाऊँगी ताकि उसका क्रिस्पीनेस रहे। अब सबको मिक्स करने के बाद अब मुरमुरे डालेंगे और सबको अच्छे से मिक्स करके फिर इसमें थोड़ा सा ऊपर से और बारीक सेव डालेंगे और फिर थोड़ा और धनिया पत्ती और लास्ट में नींबू का रस डालेंगे। अब ये मेरे पास कुछ पानी पूरी की पूरी बची थी तो मैंने उसको भी क्रश करके डाल दिया। अब तो एकदम market wali bhel puri लगेगी। और बस अब इसको सर्व करेंगे। तो न्यूज़पेपर के रोल में ना एकदम ऑथेंटिक वाली फीलिंग आएगी। इसमें ना थोड़ी सी सिकी हुई मूंगफली भी डालो ना तो बहुत अच्छी लगती, बट अभी नहीं थी मेरे पास तो मैंने नहीं डाली। तो ये रेडी हो गया है और इसको मैंने पेपर का रोल बनाया और उसमें खाया तो ना एकदम market wali bhel puri का आनंद आ गया। अभी तो कैरी का भी सीज़न है तो उसको भी बारीक काट के डालेंगे तो और मज़ा आ जाएगा। तो बस आप भी इसी तरह से बनाइए और वीडियो पसंद आया हो, रेसिपी पसंद आई हो तो लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब।